नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरी फ्रवाद करता हूँ आपके अपने यूटूब चनल कमांडो केट में दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चे जो एरफोर्स की रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे और कई दिनों से इन बच्चों की कोशिश्ती क कि इसका रिजल्ट कब आएगा रख कब हमारे सेलेक्शन होगा जो इन्रोल्मेंट वाले हैं उनकी रिजल्ट की जो डेटे भी कई बार नाउस हुई थी कि इस डेट तक उनका रिजल्ट आजाएगा लेकिन अब जैसे ही अगनीपत योजना यानि ट्यूर ओव डूटी ला अगनीपत योजना के तहती होगी इसका मतलब कि इसके जो पिसले वाले जो भी पेपर और रिजल्ट है उसको केंसल कर दिया गया है अब बहुत ही कम चांस हो गए कि वह रिजल्ट आये यह हो सकता है कि उन बढ़तियों को निरुद कर दिया जाएगा शाथ ही अब आर्मी क आप सभी को पता कि बहुत ही लंबा समय हो गया है तो आर्मी का भी पेपर की कोई डेट या कुछ नहीं है हो सकता है कि पेपर इसका भी रिजेक्ट किया जाए लेकिन इसके भी ओपीशिल कोई जानकार नहीं है क्योंकि आर्मी चीप से हैसा कोई क्योशन पूछा नहीं गय या पेपर रहा हो अब इससे अनुमान ये भी हो सकता है कि जब एरफोर्स का रिजेक्ट हो सकता है तो आर्मी का भी रिजेक्ट हो सकता है इसमें कोई संदे नहीं है आप ये उमीद ना लगाए रखेंगी उनका रिजेक्ट वा हमारा नहीं होगा हो सकता है और एरचीफ जब एंट्री दी जाएगी जहां तक मैं आपको बता दू 99% यह मान के चलिएगी जब आयरफोर्स का रिजल्ट रद कर दिया गया है तो आर्मी का भी रद किया जाएगा या हो सकता है रद किया जाएगा अगर इसके लिए आप मांग उठाए तो बहुत अच्छी बात है कि इस पेपरों को रद नहीं कहा जाए क्योंकि इन बच्चों के साथ में खिलवाड है जो बच्चे काफि समय से तयारी कर रहे है आर्मी के पेपर की और जो बच्चे रिजल्ट का इंतजार कर रहे है एरफोर्स में तो यह बाद में निरस्ट कर दिया गया है तो उससे पहले ही यह मांग उठनी चाहिए कि इसके पेपर को रिजेक्ट नहीं कह जाए और एरफोर्स वा रिजल्ट भी आना चाहिए जिन बच्चों की नियुक्ति होती है उनको देना चाहिए उसके बाद में अगनीपत के द्वारा एंट्री करने चाहिए लेकिन हाँ एरफ एरफोर्स में जो भी एंट्री होगी वो अगनीपत योजने इने ट्यूर ऑब ड्यूटी के रूप में ही होगी तो हो सकता भारतिय तेनों शेनाओं में भी अब ये डिसीजन लाग हो जाए और आर्मी का जो फेपर बचावा है व बखारत